इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
HealthBest VitOBest Tablet को फोलिक एसिड और जिंक से भरपूर 20 विटामिन और खनिजों की शक्ति के साथ तैयार किया गया है। विटामिन ए यानी कि पामिटेट शरीर की दृष्टि, त्वचा, हड्डियों और अन्य ऊतकों के लिए फायदेमंद है। विटामिन ए एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो कोशिकाओं को नुकसान से बचाता है। कोलेकैल्सिफेरॉल शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण में सहायता करता है। स्वस्थ हड्डियों को बनाने और बनाए रखने के लिए पर्याप्त विटामिन डी, कैल्शियम और फास्फोरस प्राप्त करना महत्वपूर्ण है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, विटामिन ए यानी कि पामिटेट शरीर की दृष्टि, त्वचा, हड्डियों और अन्य ऊतकों के लिए फायदेमंद है। विटामिन ए एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो कोशिकाओं को नुकसान से बचाता है। दो, कोलेकैल्सिफेरॉल शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण में सहायता करता है। स्वस्थ हड्डियों को बनाने और बनाए रखने के लिए पर्याप्त विटामिन डी, कैल्शियम और फास्फोरस प्राप्त करना महत्वपूर्ण है। तीन, विटामिन ई एक एंटीऑक्सीडेंट है जो मुक्त कणों को हटाने में सहायता करता है, जो अस्थिर यौगिक होते हैं जो सेल को नुकसान पहुंचाते हैं। जब आप विटामिन ई खाते हैं तो प्रतिरक्षा प्रणाली में सुधार होता है। विटामिन ई का एक और महत्वपूर्ण लाभ यह है कि यह कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है। चार, शरीर के सभी भागों में ऊतक वृद्धि और मरम्मत के लिए विटामिन सी की आवश्यकता होती है। पाँच, थायमिन हाइड्रोक्लोराइड एक नमक प्रकार का थायमिन है जो एरोबिक चयापचय, कोशिका विकास, तंत्रिका आवेग संचरण और एसिटाइलकोलाइन संश्लेषण के लिए आवश्यक है। छह, राइबोफ्लेविन सोडियम फॉस्फेट, जिसे विटामिन जी के रूप में भी जाना जाता है, कोफैक्टर्स एफएडी और एफएमएन का एक घटक है और अन्य विटामिनों की सक्रियता सहित कई फ्लेवोप्रोटीन एंजाइम प्रतिक्रियाओं के लिए आवश्यक है। सात, नियासिनमाइड तंत्रिका तंत्र के स्वास्थ्य और त्वचा में कोलेजन के उत्पादन के लिए आवश्यक है। आठ, पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड शरीर के भोजन को ईंधन में बदलने, वसा और प्रोटीन के चयापचय, तंत्रिका कार्य और लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन में सहायता करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।